Hello friends, welcome to my channel. Friends, आपको मेरे चैनल पे मेडिसिन्स का रिव्यू करके बताया जाता है और हर बार की तरह आज भी एक नई medicine लेकर हम आपके बीच हाजिर हैं। और आज जो medicine है दो, दोस्तों वो है Taxim o dry syrup. जी हाँ, Taxim o dry syrup क्या है, इसका यूजेस क्या है, इसके side effects क्या हैं, इसका dose क्या है, इसके बारे में हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन दबा लें ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिल जाए। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों को इसका फ़ायदा मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। Friends, Taxim o dry syrup बच्चों के लिए एक एंटीबायोटिक दवा है जो कि 3rd generation की एंटीबायोटिक है, जो cepphalosporin group से आती है। फ्रेंड्स, इसका जो मेन कंपोजिशन है वो है सेफिक्सिम। जी हाँ दोस्तों, Taxim o dry syrup का कंपोजिशन सेफिक्सिम है और इसमें पर फाइव एम एल पचास मिलीग्राम सेफिक्सिम होता है और ये एल्केम कंपनी बनाती है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, ये एल्केम कंपनी बनाती है और ये जूसी ऑरेंज और लेमन फ्लेवर में होता है। ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है दोस्तों, ताकि बच्चे आसानी से इसे पी सकें। और इसके अंदर एक ड्राई पाउडर होता है, ये आप देख सकते हैं, ड्राई पाउडर का बोतल है, इसके अंदर में पाउडर होता है। और एक स्टेराइल वाटर बाईस एम एल की होती है। इस वाटर को इस बोतल के अंदर डालकर अच्छे से हिलाने पर ये syrup बनकर तैयार हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, अब हम जानते हैं इसके यूज़ के बारे में कि आप किन किन डिजीज़ में इस syrup ka prayog kar sakte hain और किन परिस्थितियों में इसे दे सकते हैं। दोस्तों, अगर किसी पेशेंट को बार-बार बुखार आ रहा है, सर्दी है, खांसी है, pneumonia है, तो वैसी स्थिति में Taxim o syrup का प्रयोग कर सकते हैं। अगर किसी पेशेंट को typhoid हो गया है बुखार नहीं जा रहा है तो पैरासीटामोल सिरप के साथ इस सिरप का प्रयोग करने से बुखार जड़ से चला जाता है। और अगर किसी पेशेंट को फोड़ा फुंसी है तो वैसी स्थिति में भी इस सिरप का प्रयोग करने से जल्दी ठीक हो जाते हैं। फ्रेंड्स, Taxim o syrup का प्रयोग और भी बहुत सारी बीमारियों में किया जा सकता है। जैसे सॉफ्ट टिश्यू स्किन इन्फेक्शन होता है, स्किन पे कोई किसी तरह का इन्फेक्शन हो गया है तो वैसी स्थिति में Taxim o syrup का प्रयोग कर सकते हैं। ये श्वसन तंत्र का इन्फेक्शन हो गया है, श्वास नली का इन्फेक्शन हो गया है, उसमें भी Taxim o बहुत अच्छा काम करता है। किसी को पेशाब का इन्फेक्शन हो गया है, पेशाब नली का इन्फेक्शन हो गया है, उसमें भी Taxim o बहुत अच्छा काम करेगा। दोस्तों, ये तो हो गया यूज़ के बारे में। अब इस जानते हैं इसके dose के बारे में, इसका dose क्या होता है। दोस्तों, dose बच्चे का उम्र, उसकी वजन और बीमारी की गंभीरता के अनुसार डिसाइड किया जाता है। अगर बच्चे का उम्र एक से तीन साल तक के बच्चों को ढाई एम एल सुबह शाम दिया जा सकता है और बच्चे का उम्र अगर तीन से पाँच साल तक है तो पाँच एम एल सुबह शाम इसे पिला सकते हैं। दोस्तों, वैसे डॉक्टर की सलाह के बिना इस दवा का प्रयोग कभी नहीं करना चाहिए। जब भी इस दवा का प्रयोग करें तो डॉक्टर से सलाह ज़रूर ले लें। दोस्तों, अब जानते हैं इसके side effects के बारे में। वैसे तो इसके कोई side effects ज़्यादा है नहीं। अगर किसी किसी में साइड इफ़ेक्ट होता भी है तो वो अस्थायी होता है, थोड़े समय के लिए होता है, थोड़े समय बाद स्वतः ही समाप्त हो जाता है। अगर किसी पेशेंट में साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा दिख दिख रहा हो, ज़्यादा लंबे समय तक के लिए आया, तो आप तुरंत नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क कर लें। साइड इफ़ेक्ट्स में किसी किसी पेशेंट में देखा जाता है कि स्किन के ऊपर लाल चकत्ते जैसा निशान हो जाता है, किसी को वोमिटिंग होता है, वोमिटिंग जैसा टेंडेंसी आता है और वो सु, सुस्तीपन आ सकता है। ये सब नॉर्मल है, वैसा ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं, थोड़े समय के लिए होता है, फिर अपने आप चला जाता है। फिर भी एक बार अगर बता रहे हैं कि अगर ज़्यादा दिक्कत हो तो तुरंत डॉक्टर से सलाह लें या संपर्क करें दोस्तों। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं Taxim o syrup के बारे में आप अच्छे तरह से जान चुके होंगे और अगर आप किसी और medicine के बारे में जानकारी या रिव्यू चाहते हैं तो मेरे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और ये video आपको कैसा लगा ज़रूर बताएं।